अध्यक्ष महोदे, मैं जिन वातों के लिए जीवन भर लड़ते आया और आज वो शपना पूरा हुआ है कि समाजबादी आंदोलन में हमारे उची जाती के लोग जिन को मैं आज स्मरन करता हूँ यह लोग जब हमारे साथ समाजबादी आंदोलन में चलते थे और कहते थे डाक्टर लोहिया बांधी गांट पिछड़ा पावे स्व में साथ तो उस समय जब उनके घर पर में जाता था वो साधानन परिवार के गरीब सब थे तो वो मुझे को कहते थे कि कभी आप लोगों का राज आएगा तो यह उची जाती के ब्रामन के भी गरीब बच्चे हैं उनके लिए भी सोचिएगा तो उनके मन में एक अर्मान था कि कभी पिछडी जाती का ऐसा आदमी सत्ता में आएगा जो संपून समाज के समग्र विकास के लिए सोचेगा और उस दिन उची जाती के गरीबों के भी बच्चे की अर्मान को पूरा करेगा मैं सोचता हूँ वह दिन आ गया बिहार के अंदर रामान अंतिवारी, कपिल देव सिंग, सिरी क्रिशन सिंग, सचिदानन सिंग ये लोग करपुणी ठाकुर के नित्रुत में जब लरते थे मैं जानता हूँ जब बाबू सतेंद्र राजपूतों के साथ 77 में करपुणी ठाकुर जी के नित्रुत का संगहर्स हुआ था उस समय मेरी पाटी में, उस समय जनता पाटी में 33 राजपूत थे उसमें से 17 राजपूतोंने करपुणी ठाकुर का समर्थन किया था अब अब सतेंद्र राजपूतों का समर्थन नहीं किया था क्या उनका अर्मान नहीं था इसलिए 37 में जब करपुणी ठाकुर ने आरक्षन दिया 26% उन्होंने दिया 12% पिछला एनेक्षर 1, 8% एनेक्षर 2, 3% महिला, 3% आर्थिक दिरिश्टी कोन से गडीब उन्होंने सुरुवात की थी वहाँ थे आज उसको बरते बरते हम यहां तक आए हैं पिछला बर्ग कमीशन का जब सवाल आया इतने दिन नहीं हुआ जाने जीजिए लेकिन मुझे लोग कहते थे कि भारते जंता पाटी कभी पिछला बर्ग राष्टे आयों को संबेधानिक दर्जा दे पाएगी उची जातियों के पाटी पाले हैं यह कभी करेंगे लेकिन जब यह आरक्षन का पिछला बर्ग आयों को राष्टे आयों का दर्जा दिया गया संबेधानिक दर्जा तो उसके पास करने समय में भायराजना सिंग, सुस्मा सोराज जी, अटबानी जी, गदकरी जी यह कलाज मिश्र बैठे हैं, इन सभी मुची जातियों के लोगों ने पिछला बर्ग आयों को जब राष्टी आयों का दर्जा दिया तो क्या ही पिछले बर्ग के लिए इनकी कुर्मानी नहीं है क्या इनके इस कुर्वानी को भूल जाएंगे मैं केवल इतना ही कहना चाहूंगा, देश में दो बिचार धारा का दुन्द रहा है चाहे वो सबर्न हो, चाहे अबर्न हो, चाहे कुबर्न हो, चाहे पिछडा हो, चाहे दलित हो एक है कटरपंथी, और एक है उदारबादी बालमीकी से ले करके मैं वहाँ से शुरू करणगा बालमीकी से ले के समाज बादियांदोलन की धारा में आज भारतिय जनता पाटी में राजनाज सिंशी लेके सुस्मा सुराज तक उसे बालमीकी के उदारपंथी पर धारा के प्रतिपोसक है इसलिए मैं इस सबों को धनिबाद देता हूँ आज उन्होंने स्री नरेंद्र मोदी जब एक पिश्रे बरके हैं उन्होंने इस आरक्षन को लाया है जिस्ता मैं करपूरी ठाकुर के नितुर्त में अध्यक जी और हमारे साथियों उची जाती के साथियों मुझे कंधा पर लेके नेता बना रहे थे आज इस सदन में गरजने वाले लोग है उनका कहीं जनम भी नहीं हुआ था हमने क्या क्या नहीं भोगा और उसको भोगते हुए यहां तक आए हमने सब देखा अभी धर्मेंद्र जी बोल रहे थे क्या वो भूल जाते हैं कि मुलाएम सिंगर अखलेस के बनाने में जनेसर मुश्रा का इनके पसीना से कम जोगदान है बरज हुसन की बारी का कम जोगदान है मोहन सिंग का कम जोगदान है राज नरान का कम जोगदान है क्या बात करते हो क्या बात करते हो धनेबाद दो उनको ये उची जाती के लोगों को डाक्टर लोहिया ने कहा था कि आप नमक बन जाओ खाद बन जाओ तब आपके इस खाद पर इस नमक पर पिछ्रे और दली समाज के कमल खिलेंगे जो उन्होंने खाद बनने का काम किया पशिना देने का काम किया परिश्रम देने का काम किया आज पिछ्रे दलीत के हाथ में सत्ता आई है तो उन गरीब उची जाती के गरीब बेटों के आँख के आँशू नहीं पूछोगे तो ये राजनितिक ताप होगा इसलिए मैं आप जपनाइस न करता हूँ जरा उधार बनके सोचो कठर पंथी धारा का मैं सब जिन से बिरोधी रहा हूँ कठर पंथी कोई भी धारा हो चाह सמת्रदाई को चाहे धार्मी को चाहे राजनितिको ये कट्टरपन की जातबाद की धारा से मैं लड़ते आया अगर नहीं लड़ता अध्यक जी तो हुकुम दो नरहें जादा वज़ भारते जनतापाती में क्यों आता मेरी लड़ाई किस बाद की थी और आज भी लड़ाई है जीवन के अंतिमचंत तक उसकटरबाद के बिरुद में लड़ते आया हूँ और जीवन के अंतिमचंत लरूँगा भारत ने हमेशा उदारबादी धारा को समर्थन किया है माना है आज ये विधेक उसको लाके समाजिक समरस्ता लाने में उच निच का भेद मिटाने में अंत में मैं कहूंगा सुस्वासु राज जी वहाँ डीडर अफ अपोजिस्चन थी राजनाज जी राजनाज जी अजवानी जी सब बढ़ते थे आगे मैं पी दुसरी बेंच पर था महिला आरक्षन विधेक आया था उसमें वोपिनाथ मुंडे जी के ने तुर्त में हम पिछडों ने भाजपा में कहा था कि आरक्षन सुईकार है लेकिन महिला आरक्षन में पिछडे और दलित के लिए भी आरक्षन का प्रावधान होना चाहिए मानिय अडबानी जी का अपने घर पर सब को बुलाए पाटी में साहमती बनी उस विधेक में आया की साहब इनको मिलना चाहिए लेकिन जब कभी हम पिछडा की बात डालते हैं तो कांग्रेस पाटी उसमें तांग लगा देती थी कि इसमें आल्प संध्यद भी खुसा हो माने इनका पिछडा से क्या दोस्मानी है मुझे समझ में नहीं आया आजाद भारत में मैं कांग्रेस पाटी से पूछना चाहता हूं किनोंने अखिल भारती अस्तर पर पिछली जाती का ये थी पहिक है। मैं नेटाप्रज्द कीया हो जो डशाले कि अपने विय रूच किया ये गैर कांग्रेस भाट की राजनीती क वर्बर्ष करने वाला सबसे अगारिम पक्ती में फिश्री जाती का था मुनीप मुनीप अप्पाजी नि पाट और ईधाओ गिंती होती है जो आगे चलता है आगे कौन था क्या मिला है आपको इसलिए मैं अपनी बानी को बिढाम देते हुए आज हिंदुस्तान में इस लोग सभा टीवी पर इस लोग सभा टीवी पर करोरों लोग इसको देख रहे हैं पिछरे देख रहे हैं दलित देख रहे हैं सब सुन रहे हैं मैं उन सबों से हाथ जोर के प्रार्थना करता हूं कि आओ सिरी नरेंद्र मोदी ने जिस उधारबाद की धारा बहाई है उस उधारता को लेके चलो सब का साथ सब का अगर उजुला जोजरा में गैस बंटा गया तो सबसे जादे पिछड़ा है दलीत है अनुसुचित जाती है मुस्लीम है तहां उसमें कोई भी बात है इसलिए जितने सरकार की जोजरा है सब गरीबों उनमुखी है धोप्री बाले के लिए है गरीब के लिए है निर्धन के ल इसके करोरों नोजवानों को कहता हूं उठो नए भारत के निर्मान के लिए एक नया सूरज का उदय हुआ है नरेंद्र मोदी जी के नित्रत में इस सूरज का अभिनंदन करो और इस समाज को सब को मिला के आगे बढ़ाओ धनिवार झाल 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 झाल